सर्वजिनिक छेत्रों के 11 बैंकों के प्रमुक कल यानी मंगलवार को संसदिय समिति के सामने हासिर होंगे फसे हुए कर्ज यानी NPA, बैडलोन और फर्धिवाडे के बढ़ते मामलों पर बैंकों के प्रमुक को जवाब तलब किया गया है ये सबी बैंक प्रमुक कॉंग्रेस नेता M.V. रपा मोयली के द्यक्षिता में वित्पर बनाए गई संसद की स्थाई समिति के सामने पेश होंगे ये समिति भारत के बैंकिंग छेत्रों के मसलों, चिनोतियों, रागी की कार्य योजना पर रेपोर्ट तयार कर रही है IDBI Bank, Yuko Bank, Central Bank of India और Bank of India बैंकों के प्रमुक को बुलाया गया है Indian Overseas Bank, Dena Bank, Oriental Bank of Commerce, Bank of महराष्ट के प्रमुक भी हाजिर होंगे United Bank of India, Corporation Bank और लाबाद बैंक के प्रमुक संसदिय समिति के समक्ष प्रस्तोत होंगे सभी बैंकों के प्रमुक समिति के सर्दस्यों के तमाम सवालों के चवाब देंगे देश का बैंकिंग सेक्टर बढ़ती होई NPA से जूज रहा है जो कि साल 2017 के दिसमबर अंत तक 8.99 लाग करोट रुपए रहा था कल NPA में से पाबलिक सेक्टर के सिदारी 7.77 लाग करोट रुपए है वहीं बैंकों में तेजी से बढ़ रहे प्रॉट के मामले कंभीर मसला बनते जा रहे हैं बैंकों की और से दर्च कराए गए प्रॉट के मामले बढ़े हैं वित्वर्ष 2015-16 में ऐसे मामले 4693 थे जो कि वित्वर्ष 2017-18 में पढ़कर 5904 हो गए हैं मार्च 2018 तक ऐसे प्रॉट की राशी 32,361 करोड 27 लाग रुपए रही थी जो कि वित्वर्ष 2015-16 में 18,968 करोड 8 लाग रुपए रही थी विरो रिपोर्ट APN